हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my YouTube channel G K study Hindi. आज है 29 अप्रैल। आज की इस वीडियो में बात करने वाले 29 अप्रैल से Current Affairs के जो भी क्वेश्चन होंगे सारे हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो गाइस इसलिए वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक देखें, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सकती है। इसमें सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। तो चलिए आपका बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ठीक होने वाले प्रत्येक को कोविड नाइन्टीन रोगी को दो हज़ार रुपये देने की घोषणा की है? जो कोरोना वायरस से जो व्यक्ति ठीक हो अपने घर लौटे हैं उन्हें दो हज़ार रुपये देने की घोषणा की है, किस राज्य सरकार ने की है? तो इसका राइट आंसर है option number B, Andhra Pradesh ने इसका घोषणा की है दो हज़ार रुपये देने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को जो कोरोना वायरस के ठीक होकर घर लौटते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के लिए एक लाख हाइड्रोक्लोरोक्विन टैबलेट और पचास हज़ार सर्जिकल दस्ताने भेंट किए हैं? तो भारत ने ये किसे भेंट किए हैं? भारत ने इसे बांग्लादेश के लिए ये भेंट किए हैं, एक लाख हाइड्रोक्लोरोक्विन टैबलेट और पचास हज़ार सर्जिकल दस्ताने भेंट किए हैं, इस बांग्लादेश के लिए भेंट किए हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? भारत की जीडीपी है वो घटकर कितने रहने का अनुमान लगाया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 1.9% जो जीडीपी का अनुमान लगाया है India rating and research company ने। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोविड सेफ नामक corona virus tracking app launch किया है? तो इसे किसने लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसे ऑस्ट्रेलिया ने लॉन्च किया है। लेकिन इस पर अभी ऑस्ट्रेलिया में विवाद चल रहा है, वो इस बात के लिए चल रहा है क्योंकि इसमें जो भी इसे डाउनलोड करेगा और इसमें जो इसकी इन्फॉर्मेशन होगी, जो सारी जानकारी, वो ओनली सात दिन के लिए और इक्कीस दिन के लिए इसमें स्टोर की जाएंगी, इक्कीस दिन में इसी पे इसका विवाद चल रहा है, लेकिन इसने ऑस्ट्रेलिया ने लॉन्च कर दिया है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के मानवाधिकार ने नाबालिग रहते हुए अपराध करने वालों के लिए मौत की सज़ा पर प्रतिबंध लगा दिया है, बैन लगा दिया है? तो ये किसने लगा दिया है? तो इसका राइट आंसर है option number D, Saudi Arab में जो नाबालिग व्यक्ति होंगे जो कोई अपराध करते हैं उन्हें पहले मौत की सज़ा दी दी, दी जाती थी, अब उस पर बैन लगा दिया है। और साथ ही साथ जो कोड़े मारने की सज़ा दी जाती थी उस पर भी बैन लगा दिया है सऊदी अरब ने। और साथ ही ये ऐलान किया है कि दस साल से ज़्यादा किसी को जेल नहीं होगी, जो नाबालिग व्यक्ति हो अपराध करता है उसके लिए दस साल से ज़्यादा की जेल नहीं हो सकती। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक साल के लिए नई भर्तियों पर प्रतिबंध लगा दिया है? जो हाल ही में एक साल के लिए नई भर्तियों के लिए प्रतिबंध लगा दिया वो किसने लगा दिया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हरियाणा इसकी सरकार ने इस पर बैन लगा दिया है कितनी, एक साल के लिए। और साथ ही साथ जो सरकारी कर्मचारी हैं, जो भी व्यक्ति हैं, उन्हें एल टी सी जो मिलता था उस पर भी रोक लगा दी है सरकार ने, जो कम खर्चे के लिए कोरोना वायरस के चलते निपटने के लिए। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा सैन्य खर्च करने वाले देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है? जो सबसे ज़्यादा खर्च करने में तो भारत किस स्थान पे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारत का जो स्थान है वो तीसरा स्थान है सैन्य खर्च करने में। अभी इस रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट 2019 की है। 2019 की रिपोर्ट के अनुसार भारत का तीसरा नंबर। अब बात कर लें 2018 में, 2018 में जो रिपोर्ट थी तो उसमें भारत का नंबर था चौथा, लेकिन इस साल जो ये एक साल ऊपर है, ये बढ़ गई है। अब साथ ही हम बात कर लेते हैं जो सिफरी है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी छः मई, छः मई उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी। और साथ ही में जान लें कि पहले स्थान पर कौन है और दूसरे पे, तो पहले स्थान पर तो है यूएसए यानी कि अमेरिका, दूसरे पे है चाइना, दूसरे स्थान पर चाइना है, और तीसरे पे अभी बताया था भारत, भारत, और जो चौथे स्थान पर है, चौथे स्थान पर है रसिया। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के चलते पिच ब्लैक, कोरोना वायरस के चलते हुए पिच ब्लैक युद्ध अभ्यास स्थगित कर दी किया गया है। ये भारत और किस देश के बीच की एक्सरसाइज है? ये जो पिच ब्लैक युद्ध है तो ये भारत और किस देश के बीच की एक्सरसाइज है? तो किसके बीच ये, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच की एक्सरसाइज है। इसे लॉन्च कर दिए, सॉरी इसे स्थगित कर दिया गया है। अभी ये स्था अभी कब होगा? तो ये होगा 2022 में, अभी दोबारा होगा 2022 में, अभी इसे स्थगित कर दिया गया। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना की शुरुआत की है? किस राज्य सरकार ने इस महिला शक्ति योजना की स्थापना की? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश ने महिलाओं की जीवन शक्ति योजना की शुरुआत की। अब, अब इस योजना में होगा कि जो महिलाएं हैं वो अपने घर पर ही रह के मास्क बनाने का काम कर सकती हैं, जो इस टाइम मास्क की अधिक ज़रूरत है। और गवर्नमेंट सरकार की तरफ से प्रत्येक मास्क बनाने के लिए ग्यारह रुपये पे किए जाएंगे प्रत्येक।
ग्यारह रुपये पे किए जाएंगे एक मास के लिए। यही है महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना। इसकी शुरुआत की है मध्य प्रदेश ने। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा के जाने माने नाटककार और लेखक का निधन हुआ है, इनका क्या नाम था? जो भी उड़ीसा के जाने माने नाटककार और लेखक थे, इनका निधन हुआ, इनका क्या नाम था? ये थे विजय मिश्रा, इनका नाम था। कौन थे ये? उड़ीसा के नाटककार थे और ये लेखक थे। लेखक थे, इन्होंने लगभग साठ से ज़्यादा स्क्रिप्ट लिखी हैं विभिन्न नाटकों की और फिल्मों में भी ये स्क्रिप्ट लिखते थे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के लिए प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला पहला संस्थान कौन सा बना है? पहला संस्थान कौन सा बना है? तो इसका right answer option number A, King George चिकित्सा विश्वविद्यालय बना है। और जो कि कहाँ स्थित है? ये यूपी में स्थित है। कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश में लखनऊ में स्थित है। ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ में पहला स्थान है प्लाज्मा थेरेपी शुरू करने वाला। और साथ ही जान लेते हैं कि इसके दूसरे सवाई सिंह जो सरकारी अस्पताल है, सवाई सिंह सरकारी अस्पताल विश्व का पहला अस्पताल है जिसमें रोबोट के द्वारा व्यक्तियों का इलाज किया जा रहा है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य स्थल पर एवं सुरक्षित स्वस्थ रहने का विश्व दिवस कब मनाया गया? कार्यस्थल पर सुरक्षित एवं विश्व दिवस कब मनाया गया? तो इसका right answer option number D, 28 April के लिए ये मनाया गया था। कार्यस्थल पर सुरक्षित एवं स्वस्थ रहने का विश्व दिवस मनाया गया था ये। तो ये था गाइस आज की वीडियो के ट्वेल्व क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको अगले हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तब तक के लिए बाय बाय।